नमस्कार, आप देख रहे हैं COUNTRY INSIDE NEWS। मैं हूँ सौरभ निगम। देखिए हमारे एडिटर कौशलेंद्र परासर की ये एक्सक्लूसिव रिपोर्ट।
शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं, वो किसी परिचय के मोहताज नहीं हैं। देश के प्रबुद्ध ज्योतिषाचार्य तंत्र विद्या के जानकार में एक सुबोध मिश्रा साहब हमारे साथ हैं। मुगल सराय वाराणसी में बड़ा इनका तंत्र साधन का केंद्र है। इनसे आज हम समझेंगे कि वर्तमान परिस्थिति में लोग पैसे के लिए परेशान हैं और मानसिक शांति उनको नहीं है। सर, इसके क्या उपाय आपके नज़रों से है सर?
जी नमस्कार। मैं समस्त दर्शकों को बताना चाहता हूँ कि आज के आर्थिक युग में पैसा एक बहुत महत्वपूर्ण साधन है जीवन जीने के लिए। सामान्यतः लोग लक्ष्मी की उपासना तो करते ही हैं, लेकिन तंत्र के क्षेत्र में मैं राज राजेश्वरी की उपासना के लिए लोगों को सलाह देता हूँ कि भगवती का वह दिव्य रूप जिनकी पूजा करके महालक्ष्मी धन की अधिपति बन गई, राज राजेश्वरी की पूजा करने से, उनकी साधना करने से, घर में श्रीयंत्र की स्थापना करने से उत्तम धन की प्राप्ति होती है। और मेरा अपना अनुभव है, शास्त्र का जो आदेश है वो तो सर्वविदित है, लेकिन मेरा अपना अनुभव है कि जिन जिन लोगों ने श्रीयंत्र की स्थापना किया या भगवती की उपासना तंत्र विधि से शुरू किया, उनके जेब कभी आज तक खाली नहीं हुए हैं। तो कुल मिलाकर मैं यही कहना चाहूँगा कि राज राजेश्वरी की उपासना तांत्रिक पद्धति से श्रीयंत्र की उपासना सभी लोग करें।
श्री यंत्र क्या है सर?
श्रीयंत्र को हमारे आगम शास्त्रों में यानी तंत्र में जंत्र राज कहा गया है। समस्त जो देवी देवता हैं वो या तो भोग देते हैं या मोक्ष देते हैं, लेकिन श्री विद्या की उपासना से भोग और मोक्ष दोनों साधक के करतल हो जाते हैं। यत्रास्ति भोगो नहीं तत्र मोक्ष, तत्रास्ति मोक्ष नहीं तत्र भोग, श्री सुंदरी सेवन तत्पराणाम मोक्षस्य भोगस्य करस्थैव। तो जो श्रीयंत्र की उपासना करते हैं, श्रीयंत्र अखिल ब्रह्मांड का सार तत्व है। श्रीयंत्र की उपासना से लक्ष्मी प्रसन्न नहीं होती हैं, लक्ष्मी विवश होकर के धन देने के लिए विवश हैं आपके पास, क्योंकि उसी शक्ति की उपासना करके लक्ष्मी धन के अधिपति बन, बन गई हैं। तो मेरा अपना ख्याल है या शास्त्र का आदेश है कि जो व्यक्ति श्रीयंत्र की उपासना करते हैं सहज भाव से, और ऐसे भी श्रीयंत्र शब्द अपने आप में अगर श्रीयंत्र को तोड़ देंगे तो श्री जोड़ यंत्र के योग से श्रीयंत्र बना है। श्री लक्ष्मी का संबोधन है, श्री लक्ष्मी को कहते हैं, ऐश्वर्य को कहते हैं, और यंत्र का अर्थ सामान्यतः तकनीकी भाषा में यंत्र समझ रहे हैं, उसको बताने की ज़रूरत नहीं है। तो जिस यंत्र के माध्यम से, जिस टेक्नोलॉजी के माध्यम से लक्ष्मी की प्राप्ति हो, श्री की प्राप्ति हो, उसे श्रीयंत्र कहते हैं।
सर, अगर किसी को पूरे देश में, विदेश में भी लोगों को अगर श्री यंत्र की ज़रूरत है तो आपसे कैसे संपर्क स्थापित कर सकता है?
मैं, हमसे मेरे आश्रम में आकर के संपर्क स्थापित कर सकते हैं।
आपका नंबर क्या है सर? किस नंबर पे मेल क्या है सर? सब हमारे दर्शकों को बताएँ।
जी जी। श्री विद्या बगलामुखी पीठम वाराणसी में स्वागत है आपका। जब भी आप आना चाहें मेरे कांटेक्ट नंबर पर nine four three double zero nine two eight six three कभी भी बात करके आप जैसे आ सकते हैं। ऐसे मेरा मेल आईडी है S K Mishra Delha at the rate of Gmail dot com. तो मेल के माध्यम से आप जैसे संपर्क कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट मोबाइल नंबर से आप संपर्क कर सकते हैं और संपर्क करके आप आएँ तो श्रीयंत्र वगैरह के संबंध में हमारे यहाँ तो साल में आषाढ़ नवरात्र में प्रतिवर्ष श्री विद्या की साधना, एक साधना सत्र चलता है जिसमें श्रीयंत्र की चतुर्थ संध्याओं में पूजा की जाती है। हर साधक विश्राम नहीं कर पाते हैं चौबीस घंटे। चौबीस घंटे में मुश्किल से दो तीन घंटे का विश्राम का समय उन्हें मिल पाता है और महामाई की सेवा में लगे रहते हैं। जिन जिन लोगों ने श्रीयंत्र की साधना किया है उस साधना सत्र में सम्मिलित हुए हैं, उनका अपना अनुभव बहुत अच्छा रहा है। और मैं कहूँगा कि आप लोग भी एक बार श्रीयंत्र की साधना करके अपने अनुभव को प्रगाढ़ करें।
सर, यूथ जो परेशान है, शिक्षा की तरफ उनका झुकाव नहीं है, पैसे के लिए वो परेशान है, तो वो ऐसे यूथ को सर क्या कहेंगे सर?
देखा जाए, मैंने एक बहुत सुंदर काम प्रारंभ किया था कोविड नाइन्टीन के पहले, कैरियर के क्षेत्र में कैरियर काउंसलिंग का मैंने काम शुरू किया था। एक ख्याल मुझे भी आया था और ख्याल का एक उद्देश्य था, कलाम साहब का एक संस्मरण मैंने पढ़ा था, नियत नियति और हम। स्थिति ये बनती है कि नाइन्थ टेंथ के बच्चे, नाइन्थ के बाद बच्चे अपने करियर के लिए काफ़ी जागरूक हो जाते हैं, लेकिन बच्चों का ख्वाब कुछ और होता है कि मैं आईएएस बनूं। पेरेंट्स कहते हैं कि नहीं, तुम्हें डॉक्टर बनना है, और नियति कहती है कि नहीं, तुम्हें एक अच्छा खिलाड़ी बनना है। तो नियति के चक्कर में हमारे नियति के अनुसार हम नियति के नियत को हम समझ नहीं पाते हैं, तो कभी गार्जियन के दबाव में हम कुछ पढ़ने लगते हैं, करियर के चुनाव सही ढंग से नहीं कर पाते हैं। परिणामतः होता क्या है कि एक अच्छी प्रतिभाएँ जो है सो बर्बाद हो जाती है। तो मैंने कोविड नाइन्टीन के पहले एक कार्य शुरू किया था कि प्रत्येक स्कूल में जाकर वहाँ के डायरेक्टर से संपर्क करना, वहाँ के प्रिंसिपल से संपर्क करके नाइन्थ टेंथ एलेवेंथ ट्वेल्थ के बच्चों के लिए अपना ओरिजिनल डेट ऑफ बर्थ और टाइम दें।
और फ्री में निःशुल्क मैंने कुंडली बना करके उन्हें गिफ्ट किया। और उसके बाद मैंने लोगों को यह बताया कि आपके करियर के लिए पॉइंट वन टू थ्री के हिसाब से क्या क्या है, अगर इसमें कोई प्रॉब्लम आ रही है तो इसकी रिमेडी क्या होगी। और उसका रिजल्ट जो देखने को मिला, कम से कम पाँच हज़ार गया और बनारस ऐसे शहरों में मैंने ऐसे निःशुल्क कुंडली का वितरण किया है। तो उसका रिजल्ट जो है मुझे काफ़ी अच्छा मिला और सारे बच्चों से रिस्पांस अच्छे मिले, गार्जियन का ऐसे बहुत अच्छा रिस्पांस मिला। उन्होंने बराबर जो है से कहा कि गुरुजी आपके बताए गए मार्ग पर चलने से मुझे काफ़ी फ़ायदे हुए हैं, बच्चे को भटकना नहीं पड़ा है और करियर का अपना चुनाव सही ढंग से कर सके हैं।
तो आप सुन रहे थे सुबोध मिश्रा जी को, देश के विख्यात तंत्र विद्या के जानकारों में एक रहे सुबोध मिश्रा जी को आप सुन रहे थे। अगर आपको भी श्री यंत्र की ज़रूरत है तो सर ने जो नंबर बताया है, जो हमारे डिस्प्ले पे भी आपको मौजूद रहेगा, आप इनसे संपर्क स्थापित कर सकते हैं और अपने परिवार में सुख समृद्धि जो आपकी इच्छा है वह पूरा हो सकता है। हमारे सहयोगी रुपेश के साथ कौशलेंद्र।
Right message, right communication, country inside news.